नमस्कार, The India Top देख रहे हैं आप और मेरा नाम शशांक पांडे है। देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पास एक पत्र आता है। पत्र में लिखा है कि सर, मैं अपने ऑफिस के एक सीनियर अधिकारी से परेशान हो चुकी हूँ। वो मुझसे कहते हैं कि तुम टाइट जीन्स पहन कर आओ, अच्छी लगती हो, छोटे-छोटे कपड़े पहन कर आओ, अच्छी लगती हो, पूरा कपड़ा पहन कर आती हो तो अच्छी नहीं लगती हो। सर, मैं परेशान हो चुकी हूँ, कृपया मुझे बचा लीजिए। देखिए, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पास गया से एक पत्र लिखती है एक महिला जो है वो लिखती है। पत्र लिखने के दौरान उन्होंने कहा कि गया के पंचायती राज पदाधिकारी के दफ्तर में काम करने वाली हूँ और मुख्यमंत्री के पास शिकायत उन्होंने भेजा। वो लिखती हैं कि जिला पंचायती राज पदाधिकारी के यौन शोषण से त्रस्त हो चुकी हूँ। आगे लिखती हैं अपनी आप बीती सुनाते हुए कि जिला पंचायती राज पदाधिकारी ने एक दिन मुझसे अपने चेंबर में बुलाकर, उनका चेंबर काले शीशे वाला है, यानी अंदर जो होता है वो बाहर नहीं दिखता है। चेंबर में बुला बुलाने के बाद उन्होंने उस महिला को कहा कि तुम छोटे कपड़े पहन कर आओ, अच्छी लगती हो और टाइट जीन्स पहना करो। महिला आगे लिखती हैं कि उस दिन जब साहब ने मुझे मुझे चेंबर में बुलाया तो वहाँ पहले से उनका ड्राइवर मौजूद था। मेरे वहाँ जाते ही साहब ने ड्राइवर को वहाँ से बाहर भेज दिया। फिर वो मुझे लैपटॉप का बहाना बनाकर डांटने लगे। उनकी डांट सुनकर मैं रोने लगी। उसके बाद साहब मुझसे सांत्वना देने के बहाने पास आए और मुझे पकड़ लिया। उनकी गलत नीयत देखकर मैं भागने लगी तो उन्होंने पीछे से मुझे कसकर पकड़ लिया। महिला ने अपनी शिकायत में लिखा कि पंचायती राज पदाधिकारी ने उससे कहा कि तुम पूरे कपड़े पहनकर ऑफिस आती हो तो अच्छी नहीं लगती हो, इसलिए वो ऑफिस के टाइम जीन्स, ऑफिस जब आए तो टाइट जीन्स और टी शर्ट पहनकर आए, वो अच्छी लगेगी। देखिए, इसके बाद जो मामला हुआ है, लड़की आप बीती अपना पूरा सुनाई है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पास पत्र लिखी है। देखिए, पत्र पढ़ते ही सीएम ने तुरंत जांच का आदेश दे दिया है। सीएम को पत्र मिला है और 48 घंटे के अंदर में रिपोर्ट सौंपने की बात हो गई है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि 48 घंटे के अंदर में जांच कर कर इसका रिपोर्ट सौंपे। और आपको बता दें कि जिस तरीके से बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कहते हैं कि वो लड़कियों के लिए बहुत काम कर रहे हैं। देखिए, लगातार जिस तरीके से महिला लड़कियों की वैकेंसी हो रही है, चाहे बिहार पुलिस की बात कर ले या बिहार के कई सारे ऐसे विभाग हैं जहां पर लड़कियों की तेज़ी से बहाली हो रही है। और नीतीश कुमार गर्व से कहते हैं कि हमारे यहाँ लड़कियाँ नौकरी कर रही है। और ऐसे में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के पास जब ऐसा पत्र पहुँचे जिसमें ये लिखा हो कि सर मुझे बचा लीजिए, हमारे ऑफिस के जो सीनियर अधिकारी हैं वो कहते हैं कि तुम टाइट जीन्स पहना करो अच्छी लगती हो, शॉर्ट कपड़े पहना करो अच्छी लगती हो, तो कभी ज़बरदस्ती पकड़ लेते हैं। अब देखने वाली बात यह है कि मुख्यमंत्री ने तो कह दिया है कि 48 घंटे के अंदर जांच कर कर रिपोर्ट पेश कर दिया जाए। अब देखने वाली बात यह है कि क्या अधिकारी पर कार्रवाई होगी और कार्रवाई होगी तो किस तरह की कार्रवाई होगी। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहते इंडिया।